एंटी टेररिस्ट फ्रंट इंडिया ने खालिस्तानी अमरित पाल का पुतला फूंका रास्तिय देश विरेश चंडिले के नेतरतों में जगादरी बस चन के समीब खालिस्तानी आतंग की अमरित पाल का पुतला जलाया और खालिस्तान के खिलाफ परदर्शन किया इस मौके पर विरेश एंडिले ने कहा कि हमारा फ्रेंट 25 साल से खालिस्तान के खिलाफ आवाज उठा रहा है जर्नेल सिंग बिंडरा वाले के खिलाफ बबर्बर्ग खाल्चा के आंतकवादियों के खिलाफ रस्ति स्तर पर जमीनी और कानूनी लड़ाई लड़ रहे हैं पंजाब को बचाने के लिए केंद्रे ग्रह मंत्री द्वारा पेरा मिलिटरी फोर्स भेज कर जो कारवाई की गई वो बेहत सरहानी है आज हमने यमना नगर में खालिस्तान और खालिस्तानी अमरतपाल के खिलाफ विरोत परदशन किया है और उसका पुतला जला है आज हम देश के उन शहीद वीरों को भी नमन करते हैं जिनके बलिदान से आज हम खुली हवा में सांस ले रहे हैं वहीं उन्होंने का कि पंजाब सरकार को इस पर कारवाई करनी चाहिए लेकिन अब केंद्र के तरफ से कारवाई हुई है खुद को पंजाब का वारिस करने वाला आज भेश बदल कर भाग रहा है हम मांग करते हैं कि ऐसे देश द्रोही को गोली मार देनी चाहिए जारा हिंदुस्तान के अंदर एक मात्र एंटी टेर्रस फरेंट ऐसा है जिसने 12 नुमंबर 2022 को और 4 फरवरी 2023 को पंजाब के राज्यापाल को ग्यापन दिया बनवारी राल परहुई जी को कि आप जो अमरित पाल सिंग के साथ लोग चल रहे हैं वो अतंक वाती है अमरित पाल ISI का अजेंट है इसको वपर खाल्सा की फंडिंग होती है इसके हतियार सारे रत किये जाएं कबजे में लिये जाएं लेसेंस रत किये जाएं लेकिन किसी ने नहीं हमारी सुनी और अब जब पेरा मिल्टरी फोर्स अमिच्छा ने भेजी अब वारिस पंजाब का अमरित पाल कभी बाब अपने बच्चों को छोड़ कर भागता है वारिस पंजाब जो अब खालिस्तान की बात करता था अभी तो अंगडाई ली है केंजर सरकार ने अमिच्छा ने उसका पता नहीं केश काटकर और दाड़ी काटकर क्योंटे रूप में भाहरूपिया बढ़के फरार हो गया हिंदुस्तान में खालिस्तान की बात करने वाड़ों को गोड़ी मारने का कनून लाए और जितने भी अतंकवादी पकड़े हैं जो लोग अमरीच्पाल का और खालिस्तान का नाम लें और उनकी वकालत करें उनके उपर भी राच्छ द्रहों की सेक्षन लगा कर लोगों को जेल भेजा जाए